Good morning dear student. How are you? I hope you are all good and your mammy is also good. So today I teach you Hindi subject. Okay, this is your Hindi book. Dear student, इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको चार वर्ण वाले शब्द जोड़कर टीच कराया था। ओके, then next के बाद में मैंने आपको बताया था वर्णों को मिलाकर पढ़ें। So today I teach you page number three three thirty three. वा वा परा की मंत्र, आधा का या वाक्य, पा अढ़ा अढ़ा पर छुट्टी की मंत्र, ए पढ़िए, ए वा ऊपर अंक की बिंदी, एवं सा मा झा झा पर छुट्टी की मंत्र, ए समझिए, वाक्य को पढ़िए और समझिए। ओके, मीन्स यहाँ पर जो वाक्य दिए गए हैं आपको इसको पढ़कर समझना है। Okay, so let start. The श र थ दशरथ, दाशा दस राथा रथ दशरथ, का स राता कसरत, का सा कस राता रथ कसरत, कारा कर पूर्ण विराम, दशरथ कसरत कर। मीन्स यहाँ पर देखिए पिक्चर में क्या दे रहा है, ये जो बॉय खड़ा हुआ है इसको क्या बोल रहे हैं, इसका क्या नाम है, दशरथ। अब ये क्या कर रहा है, कसरत कर रहा है ना, तो दशरथ कसरत कर। नेक्स्ट ना टा वा रा नटवर, शा रा बा त शरबत, चा खा चख नटवर शरबत चख, नाटा नट वारावर नटवर सारा चर बाताबत शरबत चा खा चख नटवर शरबत चख। मीन्स यहाँ पर जो ये गर्ल है ये इसको इसका क्या नाम है, नटवर। तो ये गर्ल नटवर से कह रही है नटवर शरबत चख मीन्स पी। ओके नेक्स्ट ना ट ख ट नटखट माता मत बाना बन, नाटा नट खाता खट नटखट माता मत बाना बन, नटखट मत बन। ओके, तो मीन्स यहाँ पर देखिए सारे बच्चे शरारती कर रहे हैं ना, सारत शरारत कर रहे हैं ना, तो इसी को बोलते हैं नटखट, है ना। तो कह रहे हैं नटखट मत बन। नेक्स्ट आ न आ न व र अनवर, झाटा झट पाटा पट झटपट उठा उठ। अब यहाँ पर देखिए जो बॉय है इसका क्या नाम है, अनवर, आना अन वारावर अनवर, है ना। अब इसकी माँ इससे क्या बोल रही है, अनवर झटपट झाटा झट पाटा पट झटपट उठा उठ। ओके नेक्स्ट पूर्ण विराम। नेक्स्ट सा बा ना मा शबनम, शाबा सब नामा नम शबनम कालाशा कलश राखा रख। मीन्स यहाँ पर देखिए ये जो शबनम है इसका क्या नाम है, ये जो गर्ल है इसका क्या नाम है, शबनम। इससे इसकी माँ बोल रही है शबनम कलश कलश, काला कलश, राखा रख, सबनम कलश रख, वही उतना तो सबनाम कलश रख। ओके, नेक्स्ट दासा दश राथा रथ दशरथ टामाटम टामाटम टम टम पारा पर चाढ़ा चढ़। दासा दस राथा रथ दशरथ रात टामाटम टामाटम टम टम पारा पर चाढ़ा चढ़। मीन्स यहाँ पर देखिए जो ये बॉय है इसका क्या नाम है? दशरथ, है ना। और ये क्या है? टमटम, है ना। ये बॉय देखिए टमटम पर चढ़ रहा है ना, तो दशरथ टमटम, इसको क्या बोलते हैं? टमटम। तो इस बॉय का क्या नाम है? दशरथ। तो दशरथ टमटम पर चढ़। ओके, नेक्स्ट गा अड़ा पाता गणपत बाता खा बतख माता मत पाकाड़ा पकड़। गा अड़ा गढ़ पाता पत गणपत बाता खा बतख माता मत पाकाड़ा पकड़। गणपत, ये जो गर्ल है इससे कह रही है गणपत बतख मत पकड़। ओके, नेक्स्ट पाचा पाना पचपन आछारा अक्षर पाढ़ा पढ़। पाचा पच पाना पन पचपन आछारा अक्षर पाढ़ा पढ़। मीन्स यहाँ देखिए फाइव फाइव फिफ्टी फाइव लिखा है ना, फाइव फाइव फिफ्टी फाइव को क्या बोलते हैं? पचपन। हिंदी में क्या बोलते हैं? पचपन काउंटिंग में। तो कह रहा है पचपन अक्षर पढ़। ओके, सो डियर स्टूडेंट, मैंने आज इसको जैसे टीच कराया है, आपको इसको इसी तरह से इसे टीच करना है। ओके, आपको इसको इसी तरह से रीड करना है। ओके, और जैसे मैंने इसको टीच कराया है आपको सेम इसको इसी तरह से टीच करना। ओके, आपको टीच करते समय विशेष ध्यान रखना है, आप अक्षर को क्लियर पढ़ेंगे और विथ पिक्चर, जैसे मैंने आपको पिक्चर के थ्रू समझाया, विथ पिक्चर के थ्रू आपको इसको अच्छे से पढ़ना है और समझना है। ओके डियर स्टूडेंट, अभी मैंने आपको चार वर्ड से रिलेटेड वाक्य पढ़ना बताया है और उससे रिलेटेड सुलेख को टीच कराया। ओके, सो अब मैं आपको सुलेख को राइट करना बताऊंगी। ओके, सो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर डेट मेंशन करनी। Okay, today which date tell me, two eight twenty eight, month आपका one two twelve and year आपका ट्वेंटी ट्वेंटी। ओके, डेट आपका ट्वेंटी एट है, मंथ आपका ट्वेल्व है एंड ईयर आपका twenty twenty. Okay, then write then write your name spelling. Okay, then H W mention करना। ओके, सो then उसके बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट रो में राइट करना है, बीच में, है ना, सा, सा पर छोटा ओ की मात्रा, ला, ला पर ए की मात्रा, खा, सुलेख। Okay, then one line leave करने के बाद राइट करना है दा, शा बड़ा शा र थ दश रथ दाशा दस रथ रथ दशरथ टू फिंगर लीव। का सा रा ता कसरत, मैंने अभी बताया था ना एक्सरसाइज जो कर रहे हैं कसरत। का सा कस राता रत कसरत टू फिंगर लीव। कारा कर पूर्ण विराम। दशरथ टू फिंगर लीव कसरत टू फिंगर लीव कारा कर पूर्ण विराम। ओके, आपको इसको इस तरह से राइट करना है। Then उसके बाद में वन लाइन लीव करते हुए नेक्स्ट उसके सेंटेंस के नीचे आपको राइट करना है। फिर से एक बार द शा रा था दशरथ, आपको लाइन टू लाइन टच करते हुए राइट करना है। टू फिंगर लीव करना है। टू फिंगर लीव करने के बाद फिर से आपको राइट करना है का सा रा ता कसरत का रा कर पूर्ण विराम। ओके, ऐसे ही आपको इसके नीचे नीचे राइट करना है। Then उसके बाद में आपको राइट करना है आ ना वा रा अनवर। के आना अन वारा वर अनवर टू फिंगर लीव। पा ना पन, लाइन टू लाइन टच करते हुए राइट करना है। पा ना घा टा पन घट, पा ना पन घाटा घट पन घट टू फिंगर लीव। ता का तक, ओके ता का तक टू फिंगर लीव। चाला चल पूर्ण विराम। अनवर पनघट तक चल पूर्ण विराम। नेक्स्ट फिर से एक बार इसको ऐसे राइट करेंगे। आ ना वा रा अनवर पा ना घाटा पनघट ता का तक चाला चल पूर्ण विराम। सो डियर स्टूडेंट, आपको इसको इसी के नीचे नीचे सेंटेंस के नीचे नीचे इसी तरह से स्पीक करते हुए राइट करना है। जैसे मैंने आपको बताया, जैसे मैं स्पीक करते हुए राइट कर रही थी वैसे ही आपको स्पीक करते हुए राइट करना है। ओके, आपको बोल बोल कर अच्छे से सेंटेंस को राइट करना है जिससे कि आपको ये अच्छे से लर्न हो जाए। ओके, और जैसे मैंने आपको बताया है सुलेख राइट करते समय आप ध्यान से एक एक अक्षर को स्पीक करते हुए केयरफुल होकर अच्छे से राइट करना है। ओके, स्पीक करते हुए आपको जब राइट करना है तो आप स्पीक करते हुए ही राइट करेंगे, है ना। बोल बोल कर राइट करने से आपको बहुत ही अच्छे से लर्न हो जाएगा, है ना। इसीलिए मैं आपको स्पीक करते हुए राइट करना बता रही हूँ। ओके, जैसे मैं भी तो देखो आपको जब टीचिंग करा रही हूँ तो स्पीक करते हुए राइट कर रही हूँ ना, तो आप भी जब होमवर्क करोगे कॉपी में तो आप भी इसी तरह से सेम वीडियो देखने के बाद, जैसे मैंने आपको टीच कराया है वीडियो में राइट करते समय स्पीक करते करते मैंने पढ़ाया है ना, तो आप भी स्पीक करते करते राइट करोगे कॉपी में। ओके, आपको इस बात एकदम केयरफुल होके अच्छे से ध्यान में रखते हुए करना है। ओके, जिससे कि आपको ये अच्छे से लर्न हो जाएगा, है ना। आप इसको फिर भूलोगे नहीं। स्पीक करने से, करके राइट करने से बच्चे जल्दी, उनको जल्दी से याद हो जाता है, वो भूलते नहीं हैं। ओके, तो इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ केयरफुल होके ध्यान से अच्छे से राइट करिएगा। Okay, thank you, bye.